Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all are doing well. आज की ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है उन सारे ही स्टूडेंट्स के लिए जो लोग भी N T A U G C NET exam को देने की सोच रहे हैं या जो लोग इसकी तैयारी करना चाहते हैं, और जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिस एग्ज़ाम को आप दे रहे हो उसके बारे में आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। ठीक है, तो इस एग्ज़ाम, इस वीडियो में हम क्या जानने वाले हैं कि UGC NET exam होता क्या है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या होती है इस एग्ज़ाम को देने के लिए, Age limit का क्या क्राइटेरिया है, एज कितनी होनी चाहिए, पेपर का पैटर्न कैसा रहता है, syllabus क्या होता है। और एक चीज़ में बहुत कंफ्यूजन रहता है, जो नए नए स्टूडेंट्स इस एग्ज़ाम को देना चाहते हैं उनको ये समझ नहीं आता कि ने-, NET और JRF क्या ये अलग-अलग पेपर होता है, अलग-अलग एग्ज़ाम होता है, या फिर ये एक ही है, या इन दोनों के बीच डिफरेंस क्या है। उस कॉन्स-, उस डाउट को भी आज हम क्लियर होने करने वाले हैं। और लास्ट में हम इसके बेनिफिट्स भी देखेंगे कि इस एग्ज़ाम को अगर आप क्वालिफाई कर लेते हो तो उसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। ओके, तो आपको ये शुरू से एंड तक इस वीडियो को देखना है, बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हर यूनिट, हर कॉन्सेप्ट की डीप अंडरस्टैंडिंग कराई जाती है, और वो भी बिल्कुल सरल भाषा में। टीचिंग और Logical Reasoning से रिलेटेड मैं कवर करा चुकी हूँ और मैंने प्लेलिस्ट बना दी है दोनों ही यूनिट्स की। आप लोगों ने अगर वो नहीं देखी है तो जाकर ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। और बाकी की जो भी यूनिट्स बाकी हैं, जि-, जो भी यूनिट्स हैं उनको भी हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम देखते हैं कि UGC NET exam होता क्या है, इसके बारे में जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो हमें जानना ज़रूरी है वो हम देखते हैं। तो UGC NET exam, UGC की फुल फॉर्म होती है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, और जो NET है, NET की फुल फॉर्म होती है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, और इसको हम UGC NET भी कहते हैं शॉर्ट में कि UGC NET exam. ओके, तो ये जो एग्ज़ाम होता है ये नेशनल लेवल पर होता है, और इसको कौन सी जो बॉडी है वो कंडक्ट करवाती है, जो एडमिनिस्टर करती है, वो है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। NTA इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराती है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, और NET exam जो है उसकी फुल फॉर्म होती है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। इस एग्ज़ाम को देने का पर्पस क्या होता है, अगर आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेते हो तो इसका, इसका जो पर्पस होता है वो होता है determining eligibility for post of assistant professor and junior research fellowship. अगर आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेते हो तो आप किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो, आप उसके लिए एलिजिबल हो जाते हो। और अगर आपका JRF क्वालिफाई होता है, इन दोनों में डिफरेंस मैं अभी आपको बताऊंगी। JRF अगर आपका क्वालिफाई होता है, आप टॉप के 1% में आते हो, तो अगर आप 3 साल के अंदर अंदर PhD में एनरोल कर लेते हो तो मंथली आपको गवर्नमेंट की तरफ से फेलोशिप दी जाती है, और ये फेलोशिप अब इंक्रीज़ भी हो गई है, तो उससे भी आपको मोटिवेशन लेना है, बहुत ज़्यादा रिलैक्स नहीं होना है। जो लोग भी दिसंबर वाले एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, मैं उन सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोगों के पास 6 मंथ्स भी नहीं है, 5 मंथ्स हैं बस। अगर आप फर्स्ट अटैम्प्ट में अपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना चाहते हो, ठीक है, 6 मंथ बाद आप बताना चाहते हो कि भाई मैं NET JRF qualify हूँ, तो आपको अभी से अपनी तैयारी स्टार्ट कर देनी है।
क्योंकि अभी एग्ज़ाम हुआ है, बच्चे बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो गए हैं। तो जिन लोगों को लग रहा है कि हमारा इस बार एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होगा वो लोग, और जिन लोगों ने अभी अपने एग्ज़ाम की तैयारी स्टार्ट की है वो लोग, दोनों से ही मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग अभी से अपना syllabus को कंप्लीट करना शुरू कर दीजिए। आपका syllabus कंप्लीट होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप लोग मुझसे कहोगे तो मैं इस कॉन्सेप्ट पर भी वीडियो लेकर आऊँगी कि आपको तैयारी करनी किस तरह से है, ताकि आपका फाइव टू सिक्स मंथ्स में ये एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाए फर्स्ट अटैम्प्ट में, जैसे कि मैंने किया था। ओके, अब ये जो एग्ज़ाम होता है आपका, ये ऑफलाइन नहीं होता है, ये ऑनलाइन होता है। ऑनलाइन इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया जाता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है। और उसके साथ साथ एक चीज़ और है कि इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। आप आराम से UGC net exam दे सकते हो, इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें कि जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस आती है उसका जो चार्ज होता है वो होता है जनरल कैटेगरी के लिए होता है इलेवन फिफ्टी रुपीज़, ठीक है, यानी ग्यारह सौ पचास रुपये जनरल कैटेगरी का होता है। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए होता है सिक्स हंड्रेड रुपीज़, यानी छः सौ रुपये छः सौ रुपये होते हैं आपके एप्लीकेशन फ़ीस, जो आप रजिस्ट्रेशन करते हो उसकी फ़ीस। एस सी एस टी और थर्ड जेंडर के लिए होता है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़, ये आपका होता है एप्लीकेशन फ़ी। उसके साथ साथ जो ये एग्ज़ाम है UGC net exam, ये साल में दो बार कंडक्ट कराया जाता है, एक दिसंबर और जून। अभी कोरोना के टाइम पर इसमें थोड़ा सा उतार चढ़ाव हो गया था, आगे पीछे हो गया था, बट अब थोड़ा मैनेज है सब। तो अब जैसे कि आपका जून वाला एग्ज़ाम हुआ है तो अब आपका नेक्स्ट एग्ज़ाम कब होगा, दिसंबर में। तो साल में दो बार ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है। अब स्कोर वैलिडिटी की अगर हम बात करें तो जो आपका JRF है, अगर आपका JRF क्वालिफाई हुआ है तो वो तीन साल तक वैलिड होता है। अगर आपका JRF क्वालिफाई हुआ है, यानी जितने भी बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, ठीक है, उन सारे बच्चों में जो टॉप वन परसेंट बच्चे होते हैं ऊपर ऊपर के, उनको दिया जाता है JRF, यानी जूनियर रिसर्च फेलोशिप। उनको फेलोशिप दी जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, ताकि आप अपनी पीएचडी कर सको किसी भी अच्छे से अच्छे इंस्टीट्यूट से। और तीन साल के अंदर अंदर आपको पीएचडी में एनरोल कराना होता है। उसके साथ अगर आपका NET क्वालिफाई होता है, अगर आपका सिर्फ NET क्वालिफाई होता है, NET क्वालिफाई कब होता है, जब आप टॉप सिक्स परसेंट में आते हो। JRF के लिए क्राइटेरिया होता है कि आप जितने भी बच्चों ने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है, जो टॉप वन परसेंट होते हैं उनको दिया जाता है JRF, और जो टॉप सिक्स परसेंट होते हैं उनको माना जाता है NET, ठीक है। उनको किसके लिए एलिजिबल माना जाता है, असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के लिए। तो ये आपको डिफरेंस अच्छे से याद रखना है। कोई अलग से एग्ज़ाम नहीं होता है कि JRF का अलग है और असिस्टेंट प्रोफेसर का या NET का एग्ज़ाम अलग है, ये दोनों एक ही एग्ज़ाम है। जो ऊपर के वन परसेंट होते हैं, जो ऊपर के टॉपर्स होते हैं, जो वन परसेंट लोग होते हैं, उनको दिया जाता है JRF, और जो सिक्स परसेंट एग्ज़ाम क्वालि सिक्स परसेंट लोग होते हैं, जितने भी जितने भी लोगों ने एग्ज़ाम को अप्लाई किया है और जितने भी लोगों ने उसको क्वालिफाई किया है, उसमें जो टॉप सिक्स परसेंट होते हैं उनको NET क्वालिफाइड माना जाता है। ठीक है, तो जो JRF की वैलिडिटी होती है वो थ्री इयर्स होती है और जो असिस्टेंट प्रोफेसरशिप की जो वैलिडिटी होती है या NET की जो वैलिडिटी होती है वो लाइफ टाइम होती है। एक बार आपने NET क्वालिफाई कर लिया उसके बाद आप लाइफ टाइम कहीं पर भी असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो। बट JRF के लिए ये जो टाइम है वो तीन साल का है। तीन साल के अंदर अंदर आपको पीएचडी में एनरोल होना होगा। अगर आप चौथा साल अगर आ जाता है तो आपको दोबारा से JRF क्वालिफाई करना होगा, उसके बाद आपको वो फेलोशिप मिल सकती है। Okay, I hope this is clear. अब आगे हम देखते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या होती है। इस एग्ज़ाम को देने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए। To be eligible for UGC NET exam the candidates must have completed their masters degree और equivalent from a recognised university with at least 55% marks. यानी अगर आप इस एग्ज़ाम को देना चाहते हो, अपीयरिंग में भी वैसे दे सकते हो आप लोग, अपीयरिंग में भी इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हो, बट इसका जो क्वालिफाइंग मार्क्स होते हैं आपको मास्टर्स में 55% आपको स्कोर करना है। कम से कम अगर आपके 55% मार्क्स हैं तभी आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हो जनरल कैटेगरी। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, उन सभी के लिए 50% रखा गया है, 50% रखा गया है इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि जो जिस सब्जेक्ट से भी आप मास्टर्स कर रहे हो उसमें आपको 50% मार्क्स लाने ही लाने हैं, तभी आप एलिजिबल माने जाओगे। और ये एग्ज़ाम दिया कैसे जाता है, जैसे आपने अगर एजुकेशन से अगर मास्टर्स किया है, एमएड किया है या एमए इन एजुकेशन किया है तो आप एजुकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने कॉमर्स से मास्टर्स किया है, एमकॉम किया है तो आप कॉमर्स से अप्लाई कर सकते हो। हिंदी से किया है, एमए इन हिंदी, तो आप हिंदी से, मतलब जिस भी सब्जेक्ट में आपने मास्टर्स किया है उस सब्जेक्ट से आप इसको दे सकते हो। 83 सब्जेक्ट हैं करेंटली UGC NET exam देने के लिए। जो लिस्ट है पूरी सब्जेक्ट की वो UGC NET की जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है ugcnet N T A dot N I C dot in, वहाँ जाकर आप पूरी लिस्ट चेक कर सकते हो। 83 सब्जेक्ट करेंटली हैं जिससे आप NET एग्ज़ाम दे सकते हो। और अगर आपका उन सब्जेक्ट लिस्ट में अगर नाम नहीं है अपने सब्जेक्ट का, तो उससे रिलेटेड, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड जो वहाँ पर सब्जेक्ट मौजूद है उससे भी आप एग्ज़ाम दे सकते हो, ऐसा NET द्वारा कहा गया है, एनटीए द्वारा कहा गया है। ओके, तो उस लिस्ट को भी आप जाकर चेक कर सकते हो। There is no age limit to appear for the exam, और NET एग्ज़ाम देने के लिए कोई Age limit भी नहीं है, जबकि JRF के लिए Age limit है। अब Age limit क्या है? The age limit for junior research fellowship in UGC NET is thirty years. JRF के लिए आपकी जो एज है वो है थर्टी ईयर्स, यानी तीस साल के अंदर अंदर आपको एग्ज़ाम देना होगा अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो। ठीक है, As per the revised age limit by National Testing Agency. NTA ने 30 इयर्स का एज क्राइटेरिया रखा है JRF क्वालिफाई करने के लिए। However, a relaxation of up to 5 years is provided to candidates belonging to reserved categories. पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाता है किन कैटेगरीज को? SC, ST, OBC, NCL, PWD and women applicants. अब जो वीमेन हैं वो चाहे जनरल कैटेगरी से बिलोंग करती हैं या ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं, जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं विमेन एप्लीकेंट्स को पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। चाहे आप जनरल हो या ओबीसी हो, सभी को रिलैक्सेशन दिया जाएगा। यानी JRF की अगर हम एज माने वीमेन के लिए तो वो होगी 35 और बाकी के लिए कितनी होगी 30, जनरल के लिए 30 और ओबीसी अगर एससी एसटी से आप बिलोंग करते हो तो कितना होगा 35, क्योंकि पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाता है। जबकि NET क्वालिफाई करने के लिए आपकी कोई Age limit नहीं है, आप 45 इयर्स के हो तब भी आप NET दे सकते हो, 50 के हो तब भी दे सक दे सकते हो। तो जो NET एग्ज़ाम है जो कि जिससे कि ये पता चलता है कि आप असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के लिए एलिजिबल हो, उसके लिए कोई Age limit नहीं है। बट अगर आपको JRF क्वालिफाई करना है, JRF की अमाउंट चाहिए, तो उसके लिए 30 साल के अंदर अंदर आपको ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होगा। अगर ज़्यादा हो जाती है तो आपको JRF नहीं दिया जाएगा, ठीक है, JRF की अमाउंट नहीं मिलेगी। तो ये हुई Age limit की बात। अब हम देखते हैं कि UGC net exam का पैटर्न क्या होता है। एग्ज़ाम पैटर्न की अगर हम बात करें तो इसमें बेसिकली दो पेपर में डिवाइड किया जाता है। एग्ज़ाम एक ही होता है, तीन घंटे का आपका एक ही पेपर होता है, बट उस तीन घंटे के आपके पेपर को दो पेपर में डिवाइड किया जाता है। एक होता है पेपर वन और एक होता है पेपर टू। जो आपका पेपर वन होता है वो होता है जनरल पेपर। जनरल पेपर होता है जो जो कि किसी भी सब्जेक्ट से अगर आप NET दे रहे हो आपको वो सेम ही मिलेगा, उसका syllabus सेम रहता है सारे ही सब्जेक्ट के लिए, वो कॉमन पेपर होता है। और उसमें कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर क्वेश्चन के लिए आपको टू मार्क्स दिए जाएंगे, यानी 100 मार्क्स। जो पेपर वन होता है जिसमें 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसके आपको मिलते हैं 100 मार्क्स। और जो पेपर टू होता है ये अलग अलग नहीं होता है, एक ही साथ होता है, तीन घंटे का पेपर। तो जो पेपर टू होता है उससे आपके हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। और वो पेपर टू वो किससे होगा, जिस सब्जेक्ट से आपने मास्टर्स किया है, जिस सब्जेक्ट से आपने UGC net exam देने के लिए अप्लाई किया है उस सब्जेक्ट से आपके हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उन हंड्रेड क्वेश्चंस के आपको मार्क्स कितने मिलेंगे, टू हंड्रेड मार्क्स, यानी two marks for each question, दो मार्क्स मिलेंगे आपको हर एक क्वेश्चन के। तो पेपर वन के लिए कितने हुए आपके, पचास क्वेश्चन और हंड्रेड मार्क्स, और पेपर टू के लिए हंड्रेड क्वेश्चन यानी टू हंड्रेड मार्क्स। और ये टोटल क्वेश्चन आपके कितने हो गए फिर वन हंड्रेड फिफ्टी, एंड आपको मार्क्स कितने मिलेंगे वन हंड्रेड फिफ्टी क्वेश्चंस के, थ्री हंड्रेड मार्क्स आपको मिलेंगे।
ओके, और आपको टाइम कितना मिलेगा? 180 मिनट्स। यानी कि अगर 150 क्वेश्चन है और 180 मिनट्स आपको मिल रहे हैं, एक मिनट से ज़्यादा का टाइम मिल जाता है आपको एक क्वेश्चन को सॉल्व करने का। तीन घंटे का ये पेपर होता है। पेपर वन और पेपर टू आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। पेपर वन मतलब कॉमन पेपर, पेपर टू जिस भी सब्जेक्ट से आपने NET के लिए अप्लाई किया है उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपके हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। कट ऑफ इसकी हर बार अलग जाती है, कभी सेम नहीं जाती है, ऊपर नीचे होती रहती है, तो आपको प्रीवियस ईयर कट ऑफ को देखना होगा अगर आप कट ऑफ जानना चाहते हो तो। अगर आपके सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स हैं तभी आप मान सकते हो कि आप NET या JRF क्वालिफाई कर सकते हो। आपको सिक्सटी परसेंट लाना ही होगा, ऐसा मैं बता रही हूँ क्योंकि प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो कम से कम सिक्सटी परसेंट आपको लाने होंगे, तब आप मान सकते हो कि सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा लाने होंगे, तभी आप मान सकते हो कि मेरा NET और JRF की उम्मीद है क्लियर होने की, क्वालिफाई होने की। ओके, इसके लिए एक और क्राइटेरिया होता है कि आपको पेपर वन और पेपर टू इन दोनों ही पेपर में forty marks, forty percent marks score करना होगा, तब आपको माना जाएगा कि आपने क्वालिफाइंग मार्क्स तो आपने गेन कर लिए हैं। फोर्टी फोर्टी परसेंट अगर आप ले आते हो तो उसका ये मतलब नहीं है कि आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो गया। फोर्टी परसेंट ये क्राइटेरिया है कि अगर आपके फोर्टी परसेंट आते हैं दोनों ही पेपर में तब आपकी कॉपीज चेक होती हैं, तब आपका आगे का होता है। अगर आपके फोर्टी परसेंट ही नहीं है तो आपका कुछ हो ही नहीं सकता। फोर्टी परसेंट सिर्फ और सिर्फ आपके क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, उसके साथ साथ जो कट ऑफ जाती है वो हर बार अलग जाती है, उसके अकॉर्डिंग आपको स्कोर करना होगा अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हो। ओके, आई होप आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ गई होंगी। अब हम देखते हैं जो UGC NET paper one मैंने आपको बताया कि वो जनरल पेपर होता है, तो उसमें बेसिकली टेन यूनिट्स होती हैं पेपर वन में, और वो टेन यूनिट्स कौन कौन सी होती हैं, वो होती हैं ये सारी जो यहाँ पर मैंने लिखी हुई हैं। UGC NET paper one के syllabus में आपको टेन यूनिट्स होंगी और हर एक यूनिट से फाइव फाइव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। थोड़ा आगे पीछे हो जाता है, किसी यूनिट से थ्री हो जाते हैं, किसी यूनिट से सेवन क्वेश्चंस हो जाते हैं, मगर अगर हम एक एवरेज देखें तो हर यूनिट से अगर फाइव फाइव आपके क्वेश्चन हैं, ठीक है, टेन यूनिट्स हैं तो कितने हो गए फिफ्टी क्वेश्चंस, ठीक है, five questions from each unit. कौन कौन सी यूनिट होती है? Teaching aptitude, research aptitude, comprehension, communication, mathematical reasoning and aptitude, logical reasoning, DI, data interpretation, ICT से आएंगे questions, people development and environment and higher education. ये आपकी टेन यूनिट्स होती हैं जो सबके लिए कॉमन होता है पेपर, ठीक है। तो ये तो हुआ आपका पेपर वन। और जो पेपर टू होता है आपका, यहाँ पर मैं एजुकेशन के बारे में बता रही हूँ। पेपर टू और इसके अलावा आपका कोई भी पेपर है, आप N T A U G C NET की जो ऑफिशियल वेबसाइट है U G C net dot N T A dot N I C dot in, वहाँ पर जाकर आप अपने किसी भी सब्जेक्ट का syllabus डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर एजुकेशन का है, एजुकेशन की टेन यूनिट्स होती हैं जिसमें आपकी ये सारी यूनिट्स आती हैं। एजुकेशनल स्टडीज़, हिस्ट्री, पॉलिटिक्स, इसको आप देख सकते हो। ये आपका UGC NET paper two education का syllabus है।
तो टेन यूनिट्स ये और टेन यूनिट्स पेपर वन की, तो देखा जाए तो ट्वेंटी यूनिट्स होती हैं आपकी। अब आप खुद सोचिए कि ट्वेंटी यूनिट्स कवर करने के लिए आपको कम से कम सिक्स मंथ्स तो चाहिए ना, और दिसंबर वाले एग्ज़ाम के लिए आपके पास सिर्फ और सिर्फ फाइव मंथ्स का बाकी हैं। तो आपको प्लीज़ अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर देनी है। रोज़ाना पढ़िए, थोड़ा थोड़ा पढ़िए, बट रेगुलर पढ़ाई कीजिए। सबसे पहले syllabus कवर करने की कोशिश कीजिए, तभी आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हो। ओके, क्योंकि ट्वेंटी यूनिट्स हैं आपके पास और टाइम कितना है, फाइव मंथ्स, अच्छे से कवर करना है। अब डिफरेंस क्या होता है NET एंड JRF के बीच? तो जो टॉप सिक्स परसेंट होते हैं, top six percent of the candidates who have cleared the exam are considered NET qualified. जैसे कि मान लीजिए वन लाख स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया, वन लाख मतलब फोर लाख स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया एंड वन लाख स्टूडेंट्स ने उसको क्वालिफाई किया। अप्लाई कितने ने भी किया, लेकिन जितनों ने क्वालिफाई किया, वन लाख ने क्वालिफाई किया, तो उन क्वालिफाई कैंडिडेट्स में जो टॉप के सिक्स परसेंट होते हैं उनको माना जाता है NET क्वालिफाइड। मान लीजिए वन लाख ने एग्जाम को क्वालिफाई किया, तो उसमें जो सिक्स परसेंट होंगे, वन लाख का सिक्स परसेंट कितना हुआ, सिक्स हंड्रेड, सिक्स थाउजेंड। ओके, तो एक लाख में से जो छः हज़ार बच्चे हैं उनको माना जाएगा NET क्वालिफाइड, जो ऊपर ऊपर के होंगे। और JRF के लिए क्या होता है, top one percent of the candidates who have cleared the exam are considered JRF qualified. यानी जितने भी बच्चों ने क्वालिफाई किया है एग्जाम को, उसमें जो टॉप के वन परसेंट होते हैं, सिर्फ और सिर्फ टॉप के वन परसेंट बच्चों को JRF की अमाउंट दी जाती है, junior research junior research fellowship का सर्टिफिकेट दिया जाता है। जैसे कि वही एग्जाम्पल लेते हैं, अगर वन लाख स्टूडेंट्स ने क्वालिफाई किया है एग्जाम, तो उसमें वन थाउजेंड, एक परसेंट कितना हुआ, वन थाउजेंड, तो वन थाउजेंड बच्चों को दिया जाएगा JRF। ये होता है क्राइटेरिया। एग्जाम अलग अलग नहीं होता है, एक ही एग्जाम होता है। अगर आपने बहुत अच्छा स्कोर किया है तो आपको JRF मिलेगा, अगर आपने थोड़ा सा कम अच्छा स्कोर किया है तो आपको NET क्वालिफाइड माना जाएगा। और दोनों के अपने अपने अलग अलग फ़ायदे हैं, ठीक है। तो ये तो हुई NET और JRF के बीच डिफरेंस की बात। अब हम देख लेते हैं कि इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के आपके बेनिफिट्स क्या हैं, क्या आपको बेनिफिट मिलेगा अगर आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेते हो। तो देखो, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ये नेशनल लेवल का एग्ज़ाम है। इसके नाम से आपको पता चल रहा है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो नेशनल लेवल पर आपकी एलिजिबिलिटी को एग्जामिन किया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहला तो इसका फ़ायदा है यही कि अगर आपको JRF मिल जाता है, अगर आप टॉप वन परसेंट में आ जाते हो तो आपको JRF मिलेगा। JRF यानी जूनियर रिसर्च फेलोशिप। गवर्नमेंट की तरफ से आपको पीएचडी करने के लिए फेलोशिप दी जाती है और उसकी अमाउंट आप थर्टी सेवन थाउजेंड हो गई है पर मंथ, ठीक है। और उसके बाद आपको एसआरएफ मिलता है, पहले JRF मिलता है, फिर वो अमाउंट बढ़ जाती है, एसआरएफ में कन्वर्ट हो जाता है वो। तो इतनी सारी अमाउंट आपको मिल रही है, इतनी सारी फेलोशिप मिल रही है आपको गवर्नमेंट की तरफ से, तो आप अपनी मर्जी से अच्छे से अच्छे इंस्टीट्यूट से पीएचडी कर सकते हो। लेकिन इसका होता है कि तीन साल के अंदर अंदर आपको एडमिशन लेना होता है, पीएचडी में एनरोल करना होता है। तो सबसे पहले तो यही फ़ायदा है, आप अच्छे से पीएचडी करोगे और उसके बाद आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनोगे, आपकी सैलरी भी ज़्यादा होगी, आपका एक समाज में एक पहचान होगी अपनी। तो सबसे पहले तो यही फ़ायदा है। दूसरा, अगर आपका JRF नहीं होता है, आपका NET क्वालिफाई होता है, तो आप किसी भी इंस्टीट्यूट में, किसी भी कॉलेज में, किसी भी यूनिवर्सिटी में, गवर्नमेंट या प्राइवेट कहीं पर भी असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए अप्लाई कर सकते हो, एक अच्छे असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हो, ठीक है। दूसरा इसका फ़ायदा हुआ ये। तीसरा क्या फ़ायदा हो सकता है कि increase chances for promotion of promotion. अगर आप पहले से कहीं पर जॉब कर रहे हो, ठीक है, कहीं पर भी आप असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट पर जॉब कर रहे हो, तो उस दौरान अगर आपका NET क्वालिफाई हो जाता है तो आपके प्रमोशन के चांसेस बढ़ जाते हैं, आपका जो सैलरी है वो भी इंक्रीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और आपके प्रमोशन के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो ये भी फ़ायदा है इसका। एक और फ़ायदा क्या हो जाता है, increase in employment employment value, यानी आपका जो है अगर आपका NET क्वालिफाई हो जाता है तो बहुत सारे जो प्राइवेट या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हैं वो लोग अपना क्राइटेरिया लगा देते हैं कि जो NET क्वालिफाई कैंडिडेट है बस वही अप्लाई कर सकते हैं। तो आपका अगर आपके पास NET का सर्टिफिकेट है तो आपके एम्प्लॉयमेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं। एक आया है, एक व्यक्ति आया है जिसका NET क्वालिफाई है, एक व्यक्ति आया है जिसका NET क्वालिफाई नहीं है, तो किसको प्रीफर किया जाएगा? जिसका NET क्वालिफाई है उसको प्रीफर किया जाएगा, ठीक है। तो आपके एम्प्लॉयमेंट की वैल्यू चांसेस बढ़ जाती हैं। एक और इसका क्या फ़ायदा है कि आप एक अच्छे लेखक बन सकते हो, बिकम एन ऑथर। आपने NET क्वालिफाई किया, आप अपनी बुक्स लिख सकते हो, बुक पे आप लिख सकते हो M A in education plus NET and JRF qualified, ठीक है। तो आप एक अच्छे ऑथर बन सकते हो, अच्छा लिख सकते हो, अपनी बुक्स निकाल सकते हो। इसके साथ साथ आप अपना पढ़ाई का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, पढ़ाई पढ़ाई का प्रोफेशन स्टार्ट कर सकते हो, कोई इंस्टीट्यूट खोल सकते हो, कुछ भी कर सकते हो आप। एक तरीके से आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं, मल्टीपल करियर करियर अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। N T U G C NET exam qualify करने के बाद आपके पास आपकी लाइफ में ऑप्शंस बढ़ जाते हैं, ठीक है। आपको जो पसंद है आप उस फील्ड में आप जा सकते हो। तो ये हुई बात बेनिफिट्स के बारे में, ओके। ये थी मेरी तरफ से एक UGC net exam से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। आई होप आपके लिए ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा, ताकि मैं आगे भी आप लोगों के लिए अच्छा कंटेंट ला सकूं और वो भी सबसे आसान शब्दों में। ओके, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, एक नई यूनिट के साथ जल्द ही। Thank you so much.